हालो फ्रेंड्स तमारो स्वागे छे मारा कीचिन मा आजे आपड़े बना वीशु होटेल जेवु मटर पनीर जो तमने होटेल नू खावानू मन थतु होई तो तमें घरे एकदम जटपट अने रेस्टरॉंड करता पन टेस्ट स्टीये उँ आ मटर पनीर बनावी शको छो आ मटर पनीर बनावी तमें नान रोटली के पराठासा थे सव करी शको छो तो चालो बनावी तो एना माट एक कडाई लेह लीदी छे एमा आमें चाट टेवल्स पुंजेतलू तेल लीदू छे तेल ने गरम करेशु तेल गरम टुकडा करी आरीते उम्हेरी देशु अने डुंगळी ने आपड़े तरण थी चार मिनित जीवू सातली लेशु तो डुंगळी नो का लर हलको लाइट पिंक जीवो थाशे अने साथे डुंगळी आरीते बद्दी छुटी पडी जाये एरिते आपड़े सारी रीते थव पादेवानी तो लगबग 4 मिनिट मां तमें जोई शको छो डूंगली सारे रीते सत्राई गई छे अनने में मीडियम गेस पर सात्राई छे तो हवे सारे रीते सत्राई गई गई उछे एक मुठी जेटला में काजु लिधा छे तमें काजुना टुकडा पन लई शको छो उमेरी अनने एक थी बे मिनिट जेवू एने पन सारे रीते सात्राई गई गई आ छे हवे आपड़े एमा त्रोण मेडियम टमेटा एना आरीते मोटा टुकडा करी उमेरी दैशू मिक्स करीशू साथे साथे डॉट टी स्पूंज एटलू मिठू मेरी दैशू एटले टमेटा छे जल्दी थी सौफ्ट थाई जाशे मिक्स करी अने मिडियम गेस पर टमेटा तोहवे में टोटल चारेक मिनित जहू थकडा दीदू छे अन्डे टमेटा सौफ्ट थई गया छे गेस는데 आज बंद करी दैशू अने आ मिष्रन ने अपणे एक दम थंडू थवा दैशू तो मिष्रन थंडू था एतिया सुधी मा आपड़े पणीन ना टुकड़ा करी ल तुप आई यह आमें 800 ग्राम पनी लीदु छे आपड़े पनी ना रीते टुकड़ा करीशू अन्य पनी ने तम्य चोरस के त्रिकोण आकार मा कापी शको छो तो हुँ अत्यारे ट्राइंगल शेप तो आ रीते तो तम्य जो शको छो केवी रीते हुँ आरीते आपड़े ट्र शर जहार मा नाखी शो औने एकदम स्मूद पेस्ट करी लेशू एच कड़ाई मा अपड़े 4 टेबल स्पून चेटलू तेल उमेरेशू तेल ने गरम करीशू तेल जी उगरम थाई जै एटले एक अपड़े तजनो टुकडव एक तमाल पत्र एक टीस्पून जीरू जीरानो कलर बदलाई एटले गेसनियाच एकदम स्लो करी अने तेल पन वदार गरम नो होए त्यार आपड़े डॉट टेबल स्पून चेटलू काश्मेरी लाल मर्चू उमेरीशू तो पेस्ट नाखी बे मिनिट जीवू पेस्ट ने अपड़े मिडियम गेस पर थवा दैशू बे मिनिट थाई एक कप मैं एक फ्रेश वटाणा यूज करिया छे लीला वटाणा तमारी पासे जो फ्रेश नो होए तो अत्यारे नहीं नाखवाना फ्रेश लियो तो तमारे अत् 5 मिनिट जेवू थवा देवानू तो वच्चे आपड़े एक थी बे वार जेवू हला वीशू तो तड़े चोटे नी ए धिहान राखवानू मिठू एटजिस करी लेशू आपड़े पेला नाखियू छे एटला त्यार में अटधी टीस पून्थी थोड़ू उपर नाखि मिक्स करी शू अने ढाकी अने हजी 3 मिनिट माटे थवा देशू एटले वटाण आपड़े सीधा काचा नाखिया छे एटले ग्रेवी साथे ज वटाणा सारी रीते सौफ्ट थाई चाशे तो आरीते तेमें जोईशे कोछो तेल एकदम सारी रीते छुट्टू पड़ी डोट टी स्पुन धाणा नो पावडर तो यहां हुँ धाणा जीरू नथी वापरती पंजाबी शाक्मा जीरू ओछू आमा वप्राई छे तमारी पसे जू एकलो धाणा नो पावडर नो होई तो तमे धाणा जीरू पावडर नाखी देवानों मिक्स करी ढाकी बे मिनिट चाबर माटे तिल छुट्टू पड़े तैया सुधी थवा देशू अडले मसाला तम्हें जुश को छो सारी रीते गृवी साथे चाड़ी गया चे तो मसाला मा थी तिल तमे जुशिको छुट्टू पड़ी गयाऊ घु खे साथे वटाना पण एकदम सारी रीते थई ग पनीर ना टुकडा उमेरी देशु तो व ता लटणा था जाई पछीज उमेरी शु अने जो तमे फ्रोजन वडटा लवा परता होई तो एने थोडी वार माटे गरम पाणी मा राक्वानू अने पनीर साथे ज मेरी देवाना थे ऺपाण हळवा हाथे पनी ने मिक्स करवानू पनीर एकदम सोफ्ट वोई छे एटले ए टूटी जाये छे तो धियान राखवानू अने बे मिनेट जी हुँ थाए एटले एक कप एकदम गरम पाणी उकड़तु गरम पाणी में मिक्सर जहार मा जे ग्रिवी बनावी हती एमा उमेरियू अने एप पाणी आपणे ग्रिवी मा उमेरि देशू तो ग्रेवी माँ जो तम्हें एकदम गरम पाणी नाक शो एटले एनो कलर जळवाई रेशे साथे साथे टेस्ट पन जळवाई रेशे एटले ठंडू पाणी नाक वा करता तमारे गरम पाणी कोईपण पंजाबी शाक माउमेरवानू મिक्स करी દઈશુ અને તમે જોષે કોછો શાકનો કલાર પણ બો સારોય વાવીઓ છે આરી તે હળવા હાથે મिक्स કરી ધાકી અને હવે આપણે 5 મેટ જેઓ થવા દઈશુ એટલે તેલ છુટ્ટુ પડી જાશે આને ગ્રેવી પણ સારી રીતે થઈ જાશે અને એટી 2 ટેબલ સપુંજ એટલી કસુરી મેથી કસુરી મેથી એટલે લીલી જે મેથી હોય એસુકવેલી હોય એને તયાર છે લાસ્ટ માં રેસ્ટરોન માં થોડો કોઈ પણ પંજામી શાકમાં ગળ્પણ પર ટેસ્ટ આઉતો હોય છે ત સ્ટરોન સ્ટાય્લ મટર પંઈનો બનાવી હોય તો રેસેપી એકવાર જારુથી ટ્રાઈ કરજો જો તમને આરેસેપી ગમી હોય તો રેસેપી ને લાઇક કરજો શેર કરજો અને મારા ચેનલ ને સબસ્કરાબ કરજો અને આવી જેનવી રેસ કરજો તો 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 તોમે ઘરે આ રેસ્ટરાંટ જેઉ તો મટર પનીર એકવાર બનાવી